कौशाम्भी जिले से एक अनोखा मामना सामने आया है। लड़के को मंचाही दुलहन नहीं मिली, तो उसने शिव मंदर से शिवलिंग ही चुरा लिया। महेवागार ठानाक शेतर के कुम्यावा बजार का रहने वाला 27 वर्षिय छोटू ने पूरे सावन के महीने में मंदर में अपनी हाजरी लगाई। अपनी शादी कराने के लिए भगवान शिव से मननत मानता रहा। हर दिन वो पूरे विधी विधान से शिवलिंग की पूजा अर्चना करता रहा। पूरा सावन का महीना बीद गया। लेकिन उसकी मननत पूरी नहीं हुई। इससे आहत होकर छोटू ने शिवलिंग को ही चुरा लिया। फिलहाल पुलिस ने आरोपी लड़के को गिरफ्तार कर लिया है। युवक ने 2 सितंबर को मन्दर से शिवलिंग चुरा कर पास में ही जाडियों में छिपा दिया था। गाव के कुछ लोग सुभा मंदर पहुँचे तो शिवलिंग गायब देखकर उनके होश उड़ गए। पुजारी की सूचना पर पुलिस ने जाच परताल शुरू की तो पता चला की शिवलिंग चोरी करने में छोटू नाम के शक्स का हाथ है। पुलिस ने जब छोटू को हिरासत में लेकर कड़ाई से पूछ ताच की तो उसने शिवलिंग चोरी करने मंदर के बाहर छिपाने की बात स्विकार कर ली। जिसे सोमवार को पुलिस ने बरामत कर लिया है। जादिये के चक्कर है, जादिये के पागल होता है। उठा ले बेटा, उठा ले। जल्दी उठवो ननकरी बहुत वजनी होता है, सर्राका होता है। नर्मदा नदी। याध की बात स्विकला है। जादिये को पुजा पूजा कर लेकाश्य को वेटा लेटा ली। ये कम से कम, आज आठ मही ने थेली साहिब सामसुदवाता है। पूजा की बात सुख़े लेटाए। लेटा लेटा होता है। खुक मेशा जो तो आफ एक एक लुळाओ ने . भीम कें वोगरी गाभारत आकवर होगी यह better the rest